और सीधे रुख कर लेते हैं अपने सहयोगी अंजनी का इस वक्त हमारे साथ मोरहाबादी मैदान से जुड़ रहे हैं। अंजनी, देखिए, कल खुद सीएम पहुंचे निरीक्षण करने, तैयारियों का जायजा लेने के लिए। अब बस एक दिन 24 घंटे का वक्त और बचा है जब ये कार्यक्रम शुरू होगा और तकरीबन 3000 लोग शामिल होंगे इसमें, ऐसी संभावना है। इन सब के बीच उन्होंने कार्यक्रम का तो, तैयारियों का तो निरीक्षण किया ही, लेकिन वहां पर जो स्टेडियम है उसके रखरखाव को लेकर किस तरह उसकी मेंटेनेंस नहीं की जा रही है, इस पर नाराज दिखे और सख्त निर्देश जारी किए हैं hemant soren ने।
देखिए आरती, कल जो मुख्यमंत्री hemant soren लगभग हम कह सकते हैं एक से डेढ़ घंटे पूरा मोराबादी इलाकों में वो रहे और हर जगह वो घूम घूम कर तमाम चीज़ों की एक हम कह सकते हैं एक पैनी नज़र उन्होंने डाली। और ये जो इंडोर स्टेडियम की जो आप बात कर रहे हैं, ये मोराबादी मैदान में ही इंडोर स्टेडियम बना है और जो कि उभरते हुए जो खिलाड़ी हैं, मुख्य तौर से इंडोर स्टेडियम जो है Ranchi शहर में नहीं था, लोगों को खेल गांव में एक इंडोर स्टेडियम है, लेकिन ये जो स्टेडियम बना है ये अभी रिसेंटली बना है, 2018 में इसकी शुरुआत हुई थी और पूरी तरह से बन कर तैयार है। लेकिन जिस तरह से जो बनाया गया है, जिस तरह से मुख्यमंत्री की आप समझिए कि कैसे उस पर नज़र पड़ गई कि वो टाइल्स जो है टूटा हुआ है, मतलब कहीं ना कहीं जो जो ठेकेदार जो काम किया है वो बेहतर तरीके से काम नहीं किया है, क्योंकि इंडोर स्टेडियम का जो फिनिशिंग होना चाहिए था वो नहीं हो पाया है। तो ये उस पर उन्होंने चिंता जाहिर की और Ranchi के जो डीसी हैं छवि रंजन, उन्होंने उन्हें दिशा निर्देश दिया है कि इसको दुरुस्त किया जाए और ऐसा लगता है कि जो ठेकेदार जो काम किया है उस पर कार्रवाई भी होगी, क्योंकि वहाँ जो भी खेलेंगे Jharkhand के बच्चे खेलेंगे, Ranchi के जो उभरते खिलाड़ी हैं वो खेलेंगे। उसके बाद वो बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम भी वो गए हैं, घूमे हैं। तो कल पूरी तरह से रिलैक्स मूड में रहे हैं और जहां मोराबादी मैदान में, ऐतिहासिक मोराबादी मैदान में जहां कार्यक्रम होना है, वहां भी काफ़ी देर तक चारों तरफ घूमे हैं, देखे हैं कि किस तरह से बैठने की तैयारी होगी और क्या-क्या व्यवस्थाएं हैं, कैसे चीज़ों को यहाँ व्यवस्थित किया गया है।
जी।
तो हम कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री कल काफ़ी रिलैक्स मूड में थे और इस रिलैक्स मूड में भी कई तरह की जो खामियां रही हैं, जो निर्माण कार्य में खामी रही है, उस पर उन्होंने पैनी नज़र डालते हुए कई दिशा निर्देश दिए हैं।
हम्म हम्म।
आरती,
बिल्कुल दिशा निर्देश दिए हैं और साथ ही ये भी कहा है कि जिस तरह से तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है और जो फुटबॉल स्टेडियम है, इंडोर स्टेडियम है, उसका रखरखाव सही से नहीं किया जा रहा है, तो इस पर भी अधिकारी ध्यान दें।
हाँ, जाहिर सी बात है, देखिए जैसे फुटबॉल स्टेडियम है, जो बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम है, वो Ranchi का क्या हम कह सकते हैं कि पूरे Jharkhand का एक बेहतरीन स्टेडियम है। तो उसके रखरखाव के लिए कई उन्होंने दिशा निर्देश जरूर दिए हैं, क्योंकि देखिए ये जो चीज़ें बनी हैं फिर से बना पाना एक सरकार के लिए भी मुश्किल होता है। तो उसको बेहतर रखरखाव रखने के लिए जाहिर सी बात है, बात है कि तमाम लोगों को एक मिलकर काम करना होगा, क्योंकि जो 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 खेल खेल और खिलाड़ी से जुड़े जो तमाम लोग हैं, जो अधिकारी हैं, जो सचिव हैं, उन्हें इन चीज़ों पे ध्यान जरूर देनी चाहिए, क्योंकि जब बेहतर रख रखाव होगा तो उसकी जो लाइफ है वो जरूर बढ़ जाती है। और रहा बात ऐतिहासिक मोराबादी मैदान का आरती, तो थोड़ी तस्वीर दिखाते हैं।
जी।
धीरे धीरे जहाँ पे कार्यक्रम होना है, कल ही एक ऐतिहासिक कार्यक्रम होगा, क्योंकि hemant soren के कार्यकाल का एक साल पूरा हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये ये जहाँ मंच बना है, ये आप देख सकते हैं चारों तरफ जो है मुख्यमंत्री hemant soren के कटआउट्स लगाए गए हैं और इसमें जो है आ, कई तरह की जो योजनाएं पिछले एक सालों में जो चली हैं सरकार के द्वारा, तो वो चीजें यहाँ पे अंकित है।
हम्म हम्म।
जैसे आ, फूलो झानो आशीर्वाद अभियान से सात हजार महिलाएं जुड़ी हैं और खेल से जुड़े हुए जो तमाम जो चीजें हो रही हैं उसके बारे लिखा है। और जिस तरह से मुख्यमंत्री का जो कार्यकाल एक साल का रहा है, तो कहीं ना कहीं कोरोना से संघर्ष करते सरकार और Jharkhand के लोगों का समय बीता है, तो वो भी पोस्टर्स में वहाँ लिखे हुए हैं कि संघर्ष के हुए हैं एक वर्ष पूरे कर रहे हैं सारे फर्ज। तो सरकार ये जो लाइन है कहीं ना कहीं ये जरूर बता रहा है कि मुख्यमंत्री अब जो है तमाम चीजों से उबरते हुए अब आगे बेहतर और काम करेंगे। और हम ये ये भी जरूर कह सकते हैं कि एक जो ब्लू प्रिंट है, एक खाका जो है सरकार का, वो पूरी तरह से तैयार हो चुका है।
जी।
तो कल जो है आरती इसी मंच से जो है आ, सामने जो आप मंच देख रहे हैं, काम अब आ, अंतिम चरण में है, आ, अभी भी लगभग 24 घंटे का वक्त है, तो इसी मंच से आगाज होगा मुख्यमंत्री hemant soren का और तमाम जो मंत्री हैं वो रहेंगे। और मोराबादी इलाके में जो है राज्य के सभी मंत्रियों के बड़े-बड़े कटआउट्स लगाए गए हैं। और जरूर जाहिर सी बात है कि गठबंधन की जो सरकार है, Jharkhand मुक्ति मोर्चा है, कांग्रेस है, आरजेडी की के भी मंत्री हैं, तो तीन पार्टियों की मिली जुली जो सरकार है।
बिल्कुल, और ये तैयारियां देखिए, अब जो तस्वीरें आप हम तक पहुंचा रहे हैं अंजनी, अब तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं, बस अंतिम रूप दिया जा रहा है इसे। कल ऐतिहासिक दिन जब मुख्यमंत्री इस यहाँ के मंच से कई घोषणाएं करने वाले हैं, कई सौगात देने वाले हैं पूरे Jharkhand को। इंतजार रहेगा कल के वक्त का। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम तस्वीरें फिलहाल हम तक पहुंचाने के लिए।